बात करें यहाँ से अगर चने की, तो चने का अक्टूबर वायदा देख रहे हैं कि बावन सौ सत्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है और बावन सौ पिछहत्तर का हाई लगा चुका है। पौने एक फीसदी की तेजी चने के अक्टूबर वायदे के अंदर बनती हुई नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि चना का अक्टूबर वायदा आज भी बावन सौ के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है। और बात करें अगर हाजिर बाज़ार की, तो आपको बता दें कि हाजिर बाज़ारों के भी अंदर चने की जो कीमतें हैं वो एमएसपी से ऊपर ही देखने को मिल रही हैं। आपको बता दें कि साल दो हज़ार बीस इक्कीस में साल 2020-21 में चने की जो एमएस चने के जो उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है वो लगभग एक सौ उन्नीस दशमलव नौ लाख टन का लगाया जा रहा है। वहीं पे आपको बता दें कि चने की कीमतों में हमने इस हफ्ता के शुरुआती दिनों में एक सीमित दायरे में भी कारोबार होता हुआ देखा था, जो कि सरकार द्वारा दालों पर स्टॉक लिमिट और दालों का आयात होने की खबरों के चलते देखने को मिला था, जिससे कि दालों में जो दलहन बाजार में हमने एक हल्की नरमी आती हुई देखी थी और उसी का ही रिजल्ट है कि चने की कीमतों में अभी एक सीमित दायरा देखने को मिल रहा है डिमांड होने के बावजूद। हम देख रहे हैं कि फेस्टिवल सीज़न की यहाँ पर डिमांड है, त्योहारी डिमांड भी है, तब भी चने की जो कीमतें हैं वो उछाल में देखने को नहीं मिल रही हैं। आपको बता दें कि जैसे अभी श्राद्ध है, नवरात्रे हैं, दिवाली है, तो अभी चने की जो कीमत, चने की जो डिमांड है वो बढ़ने वाली है। अभी जैसे ही त्यौहार और नज़दीक आते हैं चने की कीमतों में कुछ खरीदारी बनती हुई नज़र आ सकती है और चने की कीमतों में कुछ एक हल्की फुल्की तेज़ी और देखने को मिल पाएगी। लेकिन आपको बता दें कि जब से हमने देखा है कि मानसून फिर से सक्रिय हुआ है, मौसम की गतिविधियां एकदम से तेज होती हुई नज़र आई हैं, तब से हमने देखा है कि जो जानकार हैं, जो विशेषज्ञ हैं, वो बता रहे हैं कि दालों की जो अगली बुआई होगी वो अच्छी होती हुई नज़र आएगी, जिससे दालों की कीमतों पर एक प्रेशर बनता हुआ नज़र आएगा और उसका असर चने की कीमतों पर भी पड़ता हुआ नज़र आ सकता है। अभी जो सेंटीमेंट बना है मार्केट में दलहन बाज़ार को लेकर, चने को लेकर, इसकी वजह से चने में भी अभी एक गिरावट का माहौल देखने को मिल रहा है। चने की कीमतों में अभी ऐसा हो सकता है कि थोड़ी बहुत गिरावट रहे या फिर एक सीमित दायरे में कारोबार हफ्ता दस दिन यूं ही चलता रहे। जब चने के अंदर एक करेक्शन वाला माहौल बनेगा, फिर चने के अंदर निचले स्तर से खरीदारी बनती हुई नजर आएगी, जो चने की कीमतों को अभी फिर एक बार फिर से तेज़ी की ओर लेके जाएगी।